है आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल Major Target पर। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम लोग क्लास टेंथ के मैट्रिक बोर्ड एग्जाम 2023 के लिए मैथ का काफ़ी महत्वपूर्ण M V V I guess objective question को यहाँ पे हम लोग पढ़ाने वाले हैं। ये सभी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में 14 फरवरी के दिन काफ़ी सारे प्रश्न जो है ना दोस्तों इसी वीडियो से देखने को मिलेगा, क्योंकि ये सभी प्रश्न जो है ना दोस्तों आपका गणित का यहाँ पे वायरल प्रश्न यहाँ पे हम लोग पढ़ाने वाले हैं, जो आपके बोर्ड एग्जाम में परीक्षा में काफ़ी सारे प्रश्न यहीं से देखने को मिलेगा। तो फ्रेंड, अगर आप भी इस बार मैट्रिक के बोर्ड एग्जाम देने वाले दो हज़ार तेईस में, तो ये क्लास आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। प्लीज़ दोस्तों क्लास को आप जो है ना बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर कीजिएगा। और दोस्तों आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन का आंसर जो है ना फटाफट से आप हमें कमेंट सेक्शन में जाके जरूर बताइएगा। और दोस्तों फटाफट से यहाँ पे आप अपना कॉपी कलम उठाइए और एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से यहाँ पे आप जो है ना दोस्तों सोल्व करने का कोशिश कीजिएगा और यहाँ पे एक एक क्वेश्चन को आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे जो भी विद्यार्थी अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो फटाफट से मेरा व्हाट्सएप नंबर नोट कीजिए। मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine. इस नंबर को सेव कीजिए। आप बोलिए कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम जो है ना दोस्तों आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ देंगे, ठीक है। या फिर आपको ऑटोमेटिकली यहाँ पे एक मैसेज शो हो जाएगा, उसमें क्लिक करके आप टेंथ बॉय ग्रुप लिंक पे क्लिक करके उसमें आप व्हाट्सएप ग्रुप में इजीली जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों फटाफट से यहाँ पे क्लास को लाइक कर दीजिए। बिल्कुल क्लास को आप शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर कीजिएगा, ठीक है। आपका एक एक क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, क्योंकि ये गणित का यहाँ पे वायरल प्रश्न है, ठीक है। चौदह फरवरी के दिन काफी सारे प्रश्न इसी क्लास से देखने को मिलेगा। और दोस्तों क्लास को आप बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे आज के फर्स्ट पर्सन से जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे। इस प्रश्न को आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिए, क्योंकि ये प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि निम्नलिखित में कौन केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं है, काफी महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा दोस्तों कौन कौन जो है केंद्रीय प्रवृत्ति की माप है, माध्य है, बहुलक है और माध्यक है। ये तीनों जो होते हैं ना दोस्तों केंद्रीय प्रवृत्ति की माप होते हैं, लेकिन ये मानक विचलन जो होते हैं ना दोस्तों केंद्रीय प्रवृत्ति की माप नहीं होते हैं, इसलिए यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि परिसर होगा यानी कि रेंज होगा। तो देखिएगा यहाँ पे जो भी संख्या दिया गया ना, परिसर बराबर क्या होता है दोस्तों, उच्चतम मान उच्चतम मान माइनस निम्नतम मान होता है, ठीक है। तो इनमें से सबसे हाईएस्ट वैल्यू कौन है दोस्तों, तीस है। तो यहाँ पे तीस में माइनस करेंगे निम्नतम मान, यानी कि लोवेस्ट वैल्यू कौन है, तो आप कहेंगे सर यहाँ पे नाइन है। तो हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, सिंपली यहाँ पे 30 में जब नब्बे नौ को घटाएंगे तो यहाँ पे कितना आएगा दोस्तों, 21 आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे 21 इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी जो है ना इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो जब भी इस तरह का प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जाएंगे तो आप जो है ना दोस्तों कुछ इस प्रकार सोल्व कर सकते हैं, चुटकियों में इसको आप हल कर सकते हैं। चलिए देखते हैं यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। भी प्रश्न जो ना दोस्तों आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे, क्योंकि इस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों क्या पूछ रहा है कि समांतर माध्य क्या होगा। तो यहाँ पे जब भी समांतर माध्य या फिर माध्य पूछे तो आप लोग क्या कीजिएगा, जो भी यहाँ पे संख्या दिया हो रहेगा ना, जैसे कि यहाँ पे x अलग संख्या है, x plus तीन अलग डाटा, x plus six और यहाँ पे x plus nine, फिर यहाँ पे x plus बारह है। तो यहाँ पे सभी यहाँ पे अलग अलग है, ठीक है। तो समांतर माध्य हम लोग कैसे ज्ञात करेंगे, तो टोटली यहाँ पे जितने भी परीक्षण है ना सभी को टोटली यहाँ पे क्या करेंगे, जोड़ेंगे। तो चलिए दोस्तों बारी बारी से ऐड करते हैं, पहले x है, फिर यहाँ पे x plus तीन है, देखिएगा, फिर यहाँ पे आपका कितना है दोस्तों, देखिएगा ध्यानपूर्वक, x plus six है, फिर यहाँ पे देखिएगा कितना दिया गया, x plus nine है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, x plus nine को उतार लेंगे, फिर तथा के बाद और एक है x plus बारह, तो प्लस देंगे, फिर यहाँ पे x plus बारह को लिख देंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, बटा करेंगे। अब देखिएगा दोस्तों यहाँ पे टोटल परीक्षण कितना है उसको यहाँ पे नीचे में लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक है, दो, तीन, चार, पाँच, तो यहाँ पे टोटली पाँच गो है परीक्षण, तो यहाँ पे हम लोग पाँच लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, बारी बारी से सभी को जोड़ेंगे। तो यहाँ पे x और x और x और यहाँ पे x और यहाँ पे x, तो यहाँ पे टोटली कितना x है, फाइव एक्स है। कैसे है, one x, two x, three x, four x, five x, ठीक है। फिर यहाँ पे प्लस करेंगे और यहाँ पे सबको जोड़िए, छः तीन नौ, नौ नौ अठारह, अठारह और बारह कितना हो जाएगा दोस्तों, आपका तीस हो जाएगा ना। तो यहाँ पे तीस बट्टा पाँच कर देंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिएगा ऊपर में उभयनिष्ठ क्या आ रहा है, तीस और तीस, तीस और पाँच में, तो यहाँ पे पाँच उभयनिष्ठ आ रहा है, तो अंदर में आपका बच गया x plus यहाँ पे सिक्स बच गया, ठीक है। फिर यहाँ पे बटा पाँच कर देंगे तो यहाँ पे क्या होगा, पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे आपका बचता है दोस्तों x plus six, क्या बचता है, x plus six. तो देखिएगा यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया गया है, इसीलिए यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना दोस्तों इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं प्रश्न आपको काफी अच्छी तरीके से समझ में आ चुका होगा, इसीलिए यहाँ पे क्लास को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो फटाफट से यहाँ पे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे चौथा नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि यहाँ पे जो है ना आपसे पूछ रहा है कि x का वैल्यू कितना होगा। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों छह कोमा आठ कोमा नौ कोमा एक्स तथा तेरह का माध्य यहाँ पे दस दिया गया है। तो इस कंडीशन में आपसे पूछ रहा है कि x का मान ज्ञात करें। तो इस तरह के प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछ लिए जाते हैं।
तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए माध्य बराबर क्या होता है कि सभी परीक्षणों का योग बटे सभी परीक्षणों की संख्या होती है। तो यहाँ पे माध्य बराबर क्या होता है, सभी परीक्षणों का योग, यानी कि यहाँ पे माध्य बराबर हो जाएगा दस बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि माध्य सभी का माध्य दस दिया गया है। तो हम लोग क्या करेंगे, सभी परीक्षणों को जोड़ेंगे बारी बारी से। तो यहाँ पे six plus eight plus nine plus x plus तेरह हो जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे बटा करेंगे तो यहाँ पे आ, आ, सभी परीक्षण का योग बटे सभी परीक्षणों की संख्या होती है। तो टोटल यहाँ पे कितने परीक्षण है, पांच को है, तो बटा पांच कर देंगे। फिर हम लोग क्या करेंगे, इसको बारी बारी से ऐड करते हैं। तो यहाँ पे जब छः आठ नौ और तेरह को जब ऐड कीजिएगा तो कितना आएगा दोस्तों, यहाँ पे ऐड करके देख लीजिए तो थर्टी सिक्स यानी कि छत्तीस आएगा। फिर यहाँ पे प्लस एक्स कर देंगे, बटा पाँच कर देंगे। इसको हम लोग क्या करेंगे, त्रियक गुना करेंगे, तिरछा तिरछी गुना करेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे पाँच को जब दस से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। फिर बराबर हो जाएगा छत्तीस प्लस एक्स को जब एक्स से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, छत्तीस प्लस एक्स ही रहेगा ना। एक काम करते हैं, एक्स को ऐसे जराने देते हैं, फिर यहाँ पे पचास माइनस छत्तीस हो जाएगा। फिर हम लोग जब पचास में छत्तीस को माइनस करेंगे तो यहाँ पे कितना आएगा, माइनस करके देखिएगा तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों दस में यहाँ पे चार गया, छः गया तो चार हो गया, फिर यहाँ पे आपका चार में तीन गया तो एक, तो यहाँ पे चौदह, एक्स का मान कितना आ गया, चौदह आ गया। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी में आपका दिया गया है, इसीलिए यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो जब भी इस तरह के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाए तो आप चुटकियों में कुछ इस प्रकार सोल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे दो बेलन की त्रिज्याओं का अनुपात दो अनुपात तीन है तथा उनकी मतलब ऊंचाई का अनुपात पांच अनुपात तीन है। तो आपसे पूछ रहा है कि उनके आयतनों का अनुपात क्या होगा, ठीक है। तो चलिए इसको हम लोग फटाफट से शानदार तरीके से हल करते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों त्रिज्या का अनुपात कहने का अर्थ है कि आर वन अनुपात are to का वैल्यू कितना दिया गया है, दो अनुपात तीन दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पे ऊंचाई का अनुपात अर्थात यहाँ पे ऊंचाई को हम लोग एच के द्वारा दिखाते हैं, तो यहाँ पे दो गो ऊंचाई है, तो पहला ऊंचाई को हम लोग एच वन मानते हैं, फिर यहाँ पे दूसरा ऊंचाई को एच टू मानते हैं। तो ये ऊंचाई का अनुपात कितना दिया गया है, पांच अनुपात तीन दिया गया है, ठीक है, पांच अनुपात तीन। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि उनके आयतनों का अनुपात क्या होगा, किनके, बेलन के आयतनों का अनुपात क्या होगा। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे दो गो आर है और यहाँ पे दो गो एच है, तो यहाँ पे आर के जगह आर वन लेंगे, पाई आर स्क्वायर यानी कि पाई आर वन का स्क्वायर एच वन, ठीक है। फिर बटा कर देंगे क्योंकि यहाँ पे अनुपात पूछ रहा है तो बटा होगा ही। फिर यहाँ पे हम लोग कर देंगे पाई are to का स्क्वायर एच टू, ठीक है। एक देखिए यहाँ पे दोस्तों पाई से पाई तो कैंसिल हो ही जाएगा ना हंड्रेड टेन परसेंट, और यहाँ पे आर वन का वैल्यू और are to का वैल्यू को पुट कर दीजिए। तो यहाँ पे आर वन का वैल्यू है दोस्तों दो, तो दो का स्क्वायर कर देंगे, फिर बटा करेंगे Are to का मान को देखिएगा तीन है, तो यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे, तीन का स्क्वायर कर देंगे। फिर हम लोग गुना करेंगे एच वन बटा एच टू, तो पाँच को हम लोग क्या करेंगे, बटा करेंगे, पाँच बटा तीन कर देंगे। फिर इसको सोल्व कीजिए, दो का स्कोर कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। चार को जब पाँच से गुना कीजिएगा तो चार पंजे बीस हो जाएगा, बटा तीन तीन का स्कोर नाइन होता है, नौ तिया सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों बीस बटा सात कितना है, बीस बटा सात कहने का अर्थ होता है बीस बटा सत्ताईस है, कितना है बीस बटा सत्ताईस, जो कि यहाँ पे ऑप्शन बी में आपका दिया गया है, इसलिए यहाँ पे इसका बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलती है, जो कि आपके एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसलिए आप क्लास को आप बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक शानदार तरीके से जरूर जरूर कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस को यहाँ पे लेके आए हैं सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट हंड्रेड टेन परसेंट पूछे जाएंगे, ठीक है। तो क्लास काफी महत्वपूर्ण है, क्लास को बिल्कुल शुरू से लेकर आखिरी तक करते हुए चले दोस्तों। और यहाँ पे जो भी विद्यार्थी अभी तक क्लास को लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट से यहाँ पे क्लास को लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे छठा नंबर प्रश्न क्या करा है कि यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि छह सेंटीमीटर भुजा वाले घन में से दो सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन बनाए जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों छह सेंटीमीटर भुजा वाले कोई घन है, उनमें से दो सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन बनाए जा सकते हैं। तो इसके लिए आप लोग क्या कीजिएगा कि दो को यहाँ पे घन है, ठीक है, तो दो को भुजा है, तो पहला भुजा को हम लोग क्या मानेंगे दोस्तों, ए वन मानेंगे, ठीक है। तो ए वन का मान कितना दिया गया, छह सेंटीमीटर दिया गया, ठीक है। और यहाँ पे दूसरा फिर भुजा है जो कि यहाँ पे ए टू का मान कितना है, दो सेंटीमीटर दिया गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि कितने घन बनाए जा सकते हैं ना। मान ले कि घनों की संख्या को एन मान लेते हैं, तो यहाँ पे हमें एन का मान को ज्ञात करना है, ठीक है। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए कि घन का आयतन बराबर क्या होता है, ए क्यूब होता है। क्या होता है, ए क्यूब। या फिर इसको हम लोग घन का आयतन को किसके द्वारा दिखाएंगे, भी के द्वारा दिखाएंगे। तो यहाँ पे we one बराबर हो जाएगा आपका, और दूसरा घन है यानी कि इसके लिए हम लोग we to करेंगे, we to को फिर किससे गुना कर देंगे, एन से गुना कर देंगे, क्योंकि हमें क्या चाहिए कि एन घनों की संख्या चाहिए, ठीक है, जिसको हम लोग एन माने हैं ना। तो ये जो पहला घन का क्यूब हो जाएगा ये दूसरा घन का क्यूब के गुणनफल के मतलब घनों की संख्या के गुणनफल के बराबर होगा, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा जो घन होते हैं इसका क्यूब क्या होते हैं, फटाफट से बताइए दोस्तों। तो आपको पता होना चाहिए भुजा क्यूब होते हैं। क्या होते हैं, भुजा क्यूब। कहने का अर्थ है भुजा को हम लोग ए के द्वारा दिखाते हैं, तो यहाँ पे ए, ए का क्यूब हो जाएगा, क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे ए वन का क्यूब हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ए वन का क्यूब, क्योंकि यहाँ पे आपका पहला वॉल्यूम है, ठीक है, पहला यहाँ पे घन है, तो इसके लिए हम लोग ए वन का उपयोग करेंगे। ए वन का क्यूब हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा आपका ए टू का क्यूब इंटू एन। तो यहाँ पे हम लोग एन का मान को ज्ञात कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों ए वन का मान कितना है, छः, तो यहाँ पे छः का क्यूब हो जाएगा, बराबर हो जाएगा आपका ए टू का मान को देखिएगा दो, तो यहाँ पे आपका दो का क्यूब इंटू एन। एक काम करते हैं, ये एन गुना में है ना, सॉरी ये दो के पावर तीन गुना में, तो ये बट्टे के फॉर्म में आएगा, तो आपका मतलब गुना में तो इधर आएगा तो बट्टे के फॉर्म में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे छः को तीन बार गुना कर देते, इसको तोड़ देते हैं, बट्टे कर देंगे, और यहाँ पे दो के पावर तीन है तो इसको भी हम लोग तोड़ देते हैं, ठीक है, बराबर एन हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा दो तिया छः हो जाएगा, फिर यहाँ पे आपका दो तिया छः हो जाएगा, फिर यहाँ पे आपका दो तिया छः हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे तीन को तीन गुना तीन गुना तीन, तो यहाँ पे एन बराबर हो जाएगा तीन को जब तीन बार गुना कीजिएगा तो कितना आएगा, देखिएगा गुना कर लीजिए यहाँ पे, तो तीन तिया नौ तिया सत्ताईस हो जाएगा, कितना हो जाएगा सत्ताईस। तो देखिएगा दोस्तों कौन सा ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन डी में आपका दिया गया है, इसलिए यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे आपको बताना है कि शंकु की त्रिज्या तथा ऊंचाई क्रमशः आर और एच है तो उसकी आयतन क्या होगा। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए शंकु का आयतन क्या होता है, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर होता है। क्या होता है, एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, जो कि यहाँ पे सी ऑप्शन में है, इसीलिए यहाँ पे सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बताना है कि दो वृत्तों के परिधियों का अनुपात तीन अनुपात चार है तो उनकी क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे दो गो वृत्त है, ठीक है, इसके परिधि का अनुपात तीन अनुपात चार दिया गया है, तो आपसे पूछ रहा है कि क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए वृत्त का परिधि क्या होता है, टू टू पाई आर होता है। तो यहाँ पे दो गो वृत्त है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक काम करते हैं, हम लोग इसको आर वन मानते हैं, बटा कर देंगे, और इसको हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, एक काम करते हैं, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे आर वन इसको लेते हैं टू पाई आर वन बटा टू पाई are to, ठीक है, टू पाई are to, क्योंकि वृत्त का परिधि क्या होता है, टू पाई आर होता है, और यहाँ पे दो गो वृत्त है, इसीलिए यहाँ पे आर वन और are to के माध्यम से लिए हुए हैं, ठीक है। तो इनका अनुपात जो है तीन अनुपात चार है, यानी कि तीन बटा चार है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों क्या हो रहा है यहाँ पे कि टू पाई से टू पाई कैंसिल हो जा रहा है, तो यहाँ पे आर वन अनुपात are to बराबर कितना हो गया, तीन अनुपात चार हो गया, ठीक है। अर्थात यहाँ पे त्रिज्या दोनों वृत्त के त्रिज्या पता चल गया है, जब त्रिज्या पता चल जाएगा तो यहाँ पे इजीली वृत्त का क्षेत्रफल भी ज्ञात हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको पता होना चाहिए वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है, क्योंकि यहाँ पे दो गो वृत्त है, इसका दो गो त्रिज्या है, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, पाई आर वन का स्क्वायर करेंगे, बटा करेंगे, फिर यहाँ पे पाई are to का स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है दोस्तों, पाई से पाई के पाई से पाई कैंसिल हो जा रहा है, तो यहाँ पे आर वन का मान को देखिएगा तीन का यहाँ पे स्क्वायर कर देंगे बटा चार, यहाँ पे are to का मान चार है तो चार का स्क्वायर हो जाएगा, तो यहाँ पे तीन का स्क्वायर नाइन हो जाएगा बटा चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा, यानी कि नाइन रेशियो सोलह, जो कि यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन डी में आपका दिया गया, इसलिए यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराएगी। यहाँ पे आपको बताना है कि यदि एक वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर है तो इसकी परिधि क्या होगी। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों वृत्त का क्षेत्रफल के माध्यम से हम लोग सबसे पहले यहाँ पे क्या ज्ञात करेंगे, त्रिज्या ज्ञात करेंगे, ठीक है।
तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है दोस्तों, पाई आर स्क्वायर होते हैं, ठीक है। पाई आर स्क्वायर का मान कितना दिया गया है, एक सौ चौवन दिया गया है, ठीक है। तो पाई का वैल्यू कितना होते हैं, पाई का वैल्यू होते हैं बाईस बटा सात, बाईस बटा सात गुना आर स्क्वायर बराबर एक सौ चौवन, ठीक है। एक काम करते हैं, इसको हम लोग क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं, बाईस बटा सात को उधर भेज देते हैं, तो आर स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, एक सौ चौवन गुना सात बटा बाईस हो जाएगा, ठीक है। इसको जब आप काटिएगा तो दो एक का दो, दो एक का दो, दो सात चौदह, दो सात चौदह हो जाएगा। फिर यहाँ पे ग्यारह सात सतहत्तर हो जाएगा, फिर सात को सात से गुना कीजिएगा तो उनचास आएगा। तो यहाँ पे आर का वैल्यू कितना आएगा, आर इसको आर स्क्वायर है तो राइट साइड में जाएगा तो आपका अंडर रूट चल जाएगा, ठीक है, अंडर रूट उनपचास। तो ये किसका स्क्वायर रूट होता है, उनपचास सात का। तो यहाँ पे आर का वैल्यू कितना आ गया, सात आ गया। जब सात आ गया तो इसका हम लोग परिधि इजीली से निकाल सकते हैं। तो वृत्त का परिधि क्या होता है दोस्तों, टू पाई आर होता है। क्या होता है, टू पाई आर. तो यहाँ पे ध्यानपूर्वक देखिएगा, दो गुना पाई की जगह बाईस बटे सात रखेंगे, इसका वैल्यू रखेंगे पाई का, फिर यहाँ पे आर की जगह सात रखेंगे। तो यहाँ पे सात से सात कैंसिल हो जा रहा है, फिर यहाँ पे बाईस को दो से गुना करेंगे तो बाईस दूना चौवालीस हो जाएगा, जो कि यहाँ पे चौवालीस सेंटीमीटर वृत्त की परिधि निकल के आ चुका है। ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसीलिए यहाँ पे सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। फटाफट से कॉपी कलम को उठाइए और फटाफट से सोल्व करने का कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन को, ठीक है, और एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से समझ लीजिए, याद कर लीजिए। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि डी एक वृत्त का व्यास हो तो उसका क्षेत्रफल क्या होगा, ठीक है। तो काफी सिंपल प्रश्न है, आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। ऐसे में तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होते हैं दोस्तों, पाई आर स्क्वायर होते हैं। क्या होते हैं, पाई आर स्क्वायर. लेकिन यहाँ पे व्यास में आपको बताना है, यानी कि डी वृत्त का व्यास है, तो आपको पता होना चाहिए जो त्रिज्या होती है वो व्यास का क्या होती है, आधी होती है, यानी कि डी बटा टू लिख सकते हैं आर के जगह, इसका होल स्क्वायर कर देंगे क्योंकि यहाँ पे आर का स्क्वायर है। फिर यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि डी का स्क्वायर डी स्क्वायर रहेगा, फिर यहाँ पे दो का स्क्वायर चार हो जाएगा, यानी कि पाई डी स्क्वायर बटे पाई डी स्क्वायर बटा हो जाएगा आपका चार, पाई डी स्क्वायर बटा चार। देखिएगा यहाँ पे कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन डी में आपका दिया गया, इसलिए यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि किसी वृत्त के व्यास के दोनों किनारों से खींची गई स्पर्श रेखा हमेशा होती है ना। किसी भी वृत्त के व्यास के दोनों किनारों से खींची गई स्पर्श रेखा हमेशा कैसा होती है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, आपको पता होना चाहिए, एक सर्किल बना लेते हैं, ठीक है। ये वृत्त हो गया, इसको पूरी अच्छी तरीके से गोल करते हैं, यहाँ इसको ड्रॉ करते हैं। देखिएगा दोस्तों ये आपका क्या हो गया, एक सर्किल हो गया, ठीक है, आपको पता होना चाहिए वृत्त हो गया। हम लोग क्या करेंगे, एक तरह का यहाँ पे व्यास खींच लेते हैं, जो कि आपका व्यास है, वृत्त का व्यास, ये हो गया वृत्त का व्यास। और इसके दोनों किनार, एक किनारा वृत्त का यहाँ पे है व्यास का किनार, और एक किनारा यहाँ पे है। तो दोनों किनारों पर हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, स्पर्श रेखा खींचेंगे कुछ इस प्रकार। तो देख सकते हैं स्पर्श रेखा खींच रहे हैं कुछ इस प्रकार। तो देख सकते हैं ये दोनों जो स्पर्श रेखा है ना, ये हमें ये दोनों स्पर्श रेखा क्या है दोस्तों, समांतर है। क्या है, समांतर है। इसलिए यहाँ पे ए वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे, ठीक है, ये मेरा गारंटी है, बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट देखने को मिलेगा ये प्रश्न। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि कोस 90 डिग्री माइनस ए किसके बराबर होना चाहिए, ठीक है, कोस 90 डिग्री माइनस ए किसके बराबर होगा दोस्तों, आपको पता होना चाहिए साइन ए के बराबर होगा। किसके बराबर होगा, साइन ए के बराबर। और यहाँ पे कोट ए बराबर क्या होता है दोस्तों, टेन नब्बे डिग्री माइनस ए होता है। क्या होता है, टेन नब्बे डिग्री माइनस ए। और यहाँ पे से के बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा तो यहाँ पे आपका हो जाएगा ऐसे के पूछेगा तो यहाँ पे आपका कोसेक हो जाएगा, कोसेक नब्बे डिग्री माइनस ए बराबर हो जाएगा आपका सेक, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए, आपके एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपोर्टेंट है, बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे दो बिंदु दिया गया, दोनों को मिलाने वाली रेखा खंड के मध्य बिंदु का क्या पूछ रहा है, नियामक यानी कि निर्देशांक पूछ रहा है, पूछ रहा है, ठीक है। इसके लिए आपको पता होना चाहिए ये जो ए होते हैं ये आपका एक्स वन होते हैं और यहाँ पे कोमा वाई वन होते हैं, ठीक है। ये पहला पॉइंट हो गया और ये आपका बी दूसरा पॉइंट हो गया। इसके लिए जो पहला होते हैं आपका क्या होते हैं, एक्स एक्स टू होते हैं और आपका क्या होते हैं दोस्तों, वाई टू होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ए के लिए और ये बी के लिए, ठीक है, दोनों को मिलाने वाली रेखाखंड के मध्य बिंदु का नियामक पूछ रहा है ना। तो चलिए यहाँ पे मिडिल पॉइंट का कोऑर्डिनेशन पूछ रहा है, तो इसके लिए आप लोग क्या कीजिएगा, तो सबसे पहले यहाँ पे इसके लिए एक स्पेशली फॉर्मूला होता है, एक्स बराबर क्या होता है दोस्तों, एक्स वन प्लस, ध्यानपूर्वक देखिएगा, X one plus X two बटा टू। जो भी विद्यार्थी कमजोर है तो उसके लिए वीडियो रामबाण साबित हो सकता है। और यहाँ पे y के लिए फॉर्मूला होता है क्या दोस्तों, y one plus y two बटा टू होता है। फिर यहाँ पे देखिएगा कि x1 का वैल्यू कितना दिया गया है, तीन, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, तीन प्लस एक्स टू का वैल्यू कितना है, माइनस तीन, तो यहाँ पे माइनस तीन को उतार लेते बटा कर देंगे। फिर यहाँ पे क्या होगा कि तीन प्लस माइनस माइनस यानी कि तीन माइनस तीन शून्य बटा टू हो जाएगा यहाँ पे। फिर यहाँ पे y के लिए हो जाएगा दोस्तों y one plus y two यानी कि चार प्लस आठ क्या हो जाएगा, चार प्लस आठ बटा टू कर देंगे। इसको ऐड कर देते हैं दोनों को तो आठ चार बारह बटा टू हो जाएगा। फिर हम लोग इसको काटेंगे तो दो चौके बारह अर्थात y बराबर छः और यहाँ पे y बराबर कितना हो जाएगा शून्य। तो यहाँ पे देखेगा दोस्तों y बराबर शून्य, सॉरी x बराबर शून्य और यहाँ पे y बराबर छः, तो जीरो कॉमा छः, पहले तो x को लिया जाता है फिर y को लिया जाता है, तो जीरो कॉमा छः देखिएगा कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन डी में है, इसलिए यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड यहाँ पे बिंदु छह कोमा माइनस पांच का एक्स नियामक यानी कि भुज है, ठीक है। तो एक्स निर्देशांक यानी कि जो भुज होते हैं ना दोस्तों, वो क्या होते हैं, एक्स कोमा शून्य के रूप में होते हैं, ठीक है। आपको पता होना चाहिए जो पहला पॉइंट होते हैं वो आपका क्या होते हैं, भुज होते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक्स के जगह जो होगा वही आपका भुज होगा। तो यहाँ पे एक्स के जगह क्या है, छह, इसलिए इसका भुज क्या हो जाएगा दोस्तों, छह, जो कि यहाँ पे ए ऑप्शन में दिया गया है, इसीलिए यहाँ पे ए वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही ऐसे उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि निम्न में से मूल बिंदु के नियामक कौन है। मिडिल पॉइंट का यहाँ पे कोऑर्डिनेशन क्या होता है, जीरो कोमा जीरो होता है। मूल बिंदु से दूरी क्या होती है दोस्तों, जीरो कोमा जीरो होता है। मूल बिंदु का निर्देशांक क्या होती है, जीरो कोमा जीरो होती है, जो कि यहाँ पे बी ऑप्शन में दिया गया है, इसलिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है कि निम्नलिखित में से कौन सा तृतीय चतुर्थांश में स्थित है। इस तरह के प्रश्न बोर्ड एग्जाम में सौ परसेंट पूछ लिए जाते हैं, तो इसके लिए आप इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। ये आपका कार्तीय तल हो गया, आपको पता होना चाहिए। ये जो होते हैं दोस्तों प्रथम चतुर्थांश होते हैं, जो आपका प्लस कोमा प्लस होते हैं, ये आपका प्रथम चतुर्थांश होते हैं, ठीक है। और ये आपका जो होते हैं माइनस कोमा प्लस होते हैं, ये आपका दूसरा चतुर्थांश होते हैं, द्वितीय चतुर्थांश, जिसको हम लोग द्वितीय पाद भी कहते हैं। और ये जो होती है दोस्तों आपका तीसरा चतुर्थांश, जो आपका माइनस को माइनस होते हैं, ये क्या होते हैं, तीसरा चतुर्थांश होते हैं। और ये जो होती है आपका प्लस को माइनस, ये आपका चौथा चतुर्थांश होते हैं, यानी कि चतुर्थ चतुर्थांश होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि कौन तृतीय चतुर्थांश में है, तो तृतीय चतुर्थांश के लिए क्या होता है, माइनस को माइनस दो, जो कि माइनस को माइनस किसमें है, ऑप्शन बी में है, इसलिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपको बताना है कि वाई अक्ष पर बिंदु जिसकी बिंदु चार कोमा दो से दूरी पांच इकाई है, तो निम्नलिखित में कौन है। तो आपको पता होना चाहिए वाई अक्ष का निर्देशांक क्या होते हैं दोस्तों, जीरो कोमा वाई होते, क्या होते हैं, जीरो कोमा वाई। तो यहाँ पे वाई का वैल्यू पूछ रहा है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए वाई का यहाँ पे निर्देशांक पूछ रहा है, तो इसके लिए आप यहाँ पे एक सेंस लगाइए, छोटा सा दिमाग लगाइए। आपको क्या करना होगा दोस्तों, यहाँ पे पहले जीरो होता है वाई अक्ष पर, और यहाँ पे वाई के जगह वैल्यू कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन ए में है माइनस एक कोमा जीरो, ये तो होगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे वाई के जगह जीरो है, जो कि यहाँ पे एक्स के जगह जीरो होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे वाई अक्ष पर स्थित बिंदु का जो कोऑर्डिनेशन होता है क्या होता है, निर्देशांक क्या होता है, जीरो कोमा वाई होता है, ठीक है। तो इसके लिए पहले हम लोग जीरो को चूज करेंगे, फिर यहाँ पे वाई के लिए यहाँ पे कुछ भी पॉइंट्स होता हो सकता है जब इसको आप सोल्व कीजिएगा। तो यहाँ पे जीरो कोमा माइनस एक, जो कि यहाँ पे बी ऑप्शन में है, बी ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसको आप सोल्व भी कर सकते हैं, चलिए इसको सोल्व कीजिएगा तो कर ही देते हैं। इसके लिए यहाँ पे आपको पता होना चाहिए, ये आपका वाई अक्ष हो गया, इसका कोऑर्डिनेशन जीरो कोमा वाई हो गया, ठीक है। और यहाँ पे चार कोमा दो हो गया, और यहाँ पे ए इसको ए मान लेते हैं और इसको हम क्या मानेंगे, बी मान लेते हैं। ए बी पता हो गया, और ए से बी के बीच की दूरी यहाँ पे पाँच इकाई है। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि ये y क्या होगा, यानी कि जीरो कोमा वाई की जगह क्या हो सकता है, ठीक है, y की जगह यहाँ पे क्या होगा। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, डिस्टेंस फॉर्मूला का उपयोग करेंगे, तो दूरी सूत्र का उपयोग करेंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे दूरी सूत्र का उपयोग करते हैं। तो दोनों के बीच की दूरी, ए बी के बीच की दूरी कितना दिया गया, पांच दिया गया, तो यहाँ पे आपका पांच बराबर हो जाएगा। अंडर रूट कर देते हैं क्योंकि अंडर रूट होता है आपका under root x two minus x one का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे एक्स टू कौन है, चार है, तो यहाँ पे चार माइनस जीरो का होल स्क्वायर कर देंगे। फिर यहाँ पे माइनस करेंगे y two minus y one का होल स्क्वायर, यहाँ पे वाई टू दो है, फिर यहाँ पे माइनस वाई का होल स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे देखिएगा दोस्तों चार में जीरो गया, चार हो गया, चार का स्क्वायर कर देते हैं। फिर यहाँ पे माइनस करेंगे, ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है आपको पता होना चाहिए, ए स्क्वायर होता है। फिर माइनस टू ए बी, फिर यहाँ पे क्या करेंगे प्लस बी स्क्वायर होता है, यानी कि प्लस वाई स्क्वायर होता है। ये अंडर रूट है तो इधर आएगा तो आपका स्क्वायर स्क्वायर में आ जाएगा, ठीक है। तो पांच का स्क्वायर कितना हो जाएगा दोस्तों, पच्चीस हो जाएगा ना। तो यहाँ पे एक काम कीजिए, इसको तोड़ देते हैं राइट राइट साइड को, चार का स्क्वायर सोलह हो जाएगा, फिर यहाँ पे दो दूना चार हो जाएगा, फिर यहाँ पे दो दूना चार वाई हो जाएगा। यहाँ पे प्लस होता है दोस्तों x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। तो यहाँ पे हम लोग क्या क्या करेंगे, प्लस लिखेंगे, ठीक है, प्लस कर देते हैं यहाँ पे। तो एक काम करते हैं, दो का स्क्वायर यहाँ पे दो दूना चार वाई हो गया, फिर यहाँ पे प्लस कर देते हैं, प्लस वाई स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे। तो फ्रेंड यहाँ पे 25 माइनस ये आपका सोलह और चार कितना हो गया, बीस हो गया, तो इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, माइनस माइनस बीस, और यहाँ पे आपका बचा कितना, minus four y square plus y square, ठीक है। तो एक काम करते हैं, पच्चीस में जब बीस को घटाएंगे तो यहाँ पे कितना आएगा, दोनों का अंतर पाँच आएगा। तो यहाँ पे आपका बचा minus four y square plus y square. एक काम करते हैं, यहाँ पे लिख देते हैं, ये पाँच को इधर भेजेंगे तो माइनस में हो जाएगा, तो यहाँ पे आपका y square minus four y minus five बराबर शून्य। इस गुणनखंड को हल कीजिए, यहाँ पे y का वैल्यू अगर माइनस एक आता है तो ये वाला आपको ऑप्शन बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ऐसे तो सही है, ये है, ऐसे में भी y का मान एगो क्या आएगा, माइनस एक आएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि x अक्ष का समीकरण क्या है। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि x अक्ष का समीकरण क्या होता है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए y बराबर शून्य होती है, इसको आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिए, ठीक है। और यहाँ पे y अक्ष का समीकरण अगर पूछेगा तो x बराबर शून्य हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के लिए। तो यहाँ पे आपको बताना है कि दो समकोण त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान रहता है, हमेशा समान रहता है। तो किसने कहा? ऐसे में तो जो भी दो समकोण त्रिभुज होते हैं उनकी संगत भुजाओं का अनुपात क्या होते हैं दोस्तों, समान होते हैं। तो ऐसा बात किसने कहा था? तो थेल्स जी ने कहा था। किसने कहा था? थेल्स जी ने। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपोर्टेंट, आपके एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे, ठीक है। तो आप इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा, ध्यानपूर्वक देखिएगा। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि यदि एक समबाहु त्रिभुज एबीसी की भुजा 12 सेंटीमीटर हो तो इसकी ऊंचाई क्या होगी। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग ये यहाँ पे क्या करेंगे, एक त्रिभुज को ड्रॉ कर लेते हैं जो कि एक समबाहु त्रिभुज होगा। समबाहु त्रिभुज कहने का अर्थ है कि इसकी सभी भुजा आपस में क्या होगी दोस्तों, बराबर होगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ए हो गया, ये आपका बी हो गया, फिर ये आपका ये सी हो गया। तो तीन यहाँ पे तीन को यहाँ पे नाम लिख चुके हैं, ठीक है। त्रिभुज का ती, तीन नेम लिख, मतलब ए बी सी हो गया आपका त्रिभुज का तीन कोण। और यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, भुजा मतलब समबाहु त्रिभुज की सभी भुजा आपस में क्या होती है, बराबर होती है। तो एक भुजा यहाँ पे जब 12 सेंटीमीटर दिया गया है तो ये सभी भुजा क्या होगी दोस्तों, 12 सेंटीमीटर ही होगी। क्या होगी, 12 सेंटीमीटर ही होगी। और दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि इसकी ऊंचाई क्या होगी। यहाँ पे अगर एक लंब खींच लेते हैं कुछ इस प्रकार, ये लंब हो गया। हम लोग जानते हैं जो समबाहु त्रिभुज का जो लंब होती है समद्विभाजक होते हैं, समद्विभाजिक, समद्वि जिसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, समद्विभाजिक कहते हैं, ठीक है। यानी कि ये दो बराबर भागों में बांटती है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे आपसे क्या पूछ रहा है कि एच का वैल्यू क्या होगा। इसके लिए आप लोग क्या कीजिएगा, यहाँ बी से मतलब बी सी के बीच की दूरी कितना दिया गया, टोटल यहाँ पे लेंथ जो है 12 सेंटीमीटर है। इसको हम लोग जब बराबर भागों में बांटेंगे तो ये आपका 6 हो जाएगा, ठीक है। एक काम करते हैं कि एक तरह का ये आपका त्रिभुज बन गया, यहाँ पे डी ले लेते हैं, ठीक है। ए बी डी, त्रिभुज ए बी डी प्राप्त हो गया है। तो त्रिभुज ए बी डी का जब दो कोण हमें दो भुजा जब प्राप्त मालूम होता है तो त्रिज्या सॉरी तीसरा भुजा को कैसे ज्ञात करेंगे। तो देखिएगा दोस्तों, ए बी तो पता है, बी सी बी डी भी पता है, और यहाँ पे ए डी आपसे पूछ रहा है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे ए बी का मान यहाँ पे 12 सेंटीमीटर है तो बी डी का मान यहाँ पे 6 सेंटीमीटर है, और यहाँ पे ए डी का मान अर्थात यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कर्ण, लंब पूछ रहा है। क्या पूछ रहा है दोस्तों, लंब। तो लंब यहाँ पे ए डी बराबर हो जाएगा आपका, लंब बराबर क्या होता है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए, एच का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। तो यहाँ पे एच अर्थात यहाँ पे कर्ण का स्क्वायर कर देंगे, यानी कि 12 का स्क्वायर माइनस और यहाँ पे बी डी अर्थात 6 का स्क्वायर कर देंगे, अंडर रूट चढ़ा देंगे, ठीक है। 12 का स्क्वायर कितना होता है, 144 होता है। फिर यहाँ पे माइनस करेंगे, 6 का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, 36 होता है। तो यहाँ पे 104 में जब 36 को घटाएंगे तो कितना आएगा दोस्तों, एक सौ एक सौ आठ आएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे 108 को जब रूट से बाहर निकालिएगा तो कितना आएगा, छः रूट तीन आएगा। कितना आएगा, छः रूट तीन सेंटीमीटर आएगा, ठीक है, छः रूट तीन सेंटीमीटर, जो कि यहाँ पे ऑप्शन बी में आपका दिया गया, इसलिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि यदि किसी समांतर श्रेणी का एनवा पद पांच माइनस तीन एन हो तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि इसका सार्वंतर अर्थात कॉमन डिफरेंस पूछ रहा है, डी का मान पूछ रहा है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखेगा एनवा पद या फिर सामान्य पद भी कर सकते हैं, कितना दिया गया है, पांच माइनस थ्री एन दिया गया है, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पे आपको सबसे पहले यहाँ पे ए वन पता होना चाहिए। तो ए वन के जगह हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, एन के जगह यदि एन यहाँ पे एन की जगह क्या लेंगे, एक लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ए वन बराबर क्या हो जाएगा, ए वन बराबर हो जाएगा पांच माइनस एन के जगह एक लेंगे, ठीक है। पहले एन की जगह कितना लेंगे, यहाँ पे एक लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे पांच माइनस तीन को एक से गुना करेंगे तीन, तो घटेगा तो दो आएगा। फिर यहाँ पे एन की जगह कितना लेंगे दोस्तों, अभी एन की जगह दो लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ए टू हो जाएगा दूसरा दूसरा पद ज्ञात करने के लिए। तो पांच माइनस तीन को हम लोग किससे गुना करेंगे, दो से गुना करेंगे, एन की जगह दो ले रहे हैं तो यहाँ पे पांच माइनस तीन दुना छः हो जाएगा। तो छः में पाँच गया कितना हो गया दोस्तों, माइनस एक हो गया। तो यहाँ पे ए वन और ए टू प्राप्त हो गया है। तो यहाँ पे इजीली डी भी प्राप्त हो जाएगा। डी को कैसे ज्ञात करते हैं, तो हम लोग सिंपली क्या कर देते हैं, ए टू में ए वन घटा देते हैं, दूसरा पद में पहला पद को घटा दीजिए। तो यहाँ पे दूसरा पद का मान देखिएगा माइनस एक है, तो फिर यहाँ पे माइनस देंगे क्योंकि यहाँ पे ए वन का मान देखिएगा दोस्तों कितना दिया गया है, सॉरी दो। तो यहाँ पे माइनस दो और माइनस एक कितना हो जाएगा, माइनस तीन हो जाएगा। ये हो गया आपका डी का वैल्यू माइनस तीन, जो कि यहाँ पे बी ऑप्शन में दिया गया, इसलिए यहाँ पे बी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं और यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे दूसरा पेन चूज कर लेते हैं, ये वाला अच्छा है। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कराए कि इक्कीस कोमा अठारह कोमा पंद्रह का कौन सा पद शून्य होगा। तो यहाँ पे कौन सा पद शून्य जब भी पूछे तो आपको समझ जाना पड़ेगा कि आपसे एन का मान पूछ रहा है, अर्थात यहाँ पे ए एन का मान कितना दिया गया दोस्तों, शून्य दिया गया है। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए ए एन बराबर क्या होता है दोस्तों, ए प्लस, ध्यान से देखिएगा यहाँ पे लिख देते अच्छा से, A plus N minus one into D होता है आपका ए एन बराबर, ठीक है। ये किसके बराबर हो जाएगा, शून्य के बराबर हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे ए अर्थात प्रथम पद आपको पता होना चाहिए जो कि इक्कीस दिया गया है, और यहाँ पे डी को ज्ञात कर लेते हैं। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, 18 में सिंपली हम लोग यहाँ पे 21 को घटा देंगे तो कितना प्राप्त हो जाएगा, माइनस तीन प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा ए की जगह कितना लिखेंगे, 21 लिखेंगे। तो यहाँ पे 21 प्लस एन की जगह यहाँ पे एन को ऐसे चढ़ाने देते हैं क्योंकि हमें एन का मान ज्ञात करना होगा। N minus one into D का मान देखिएगा दोस्तों, डी का मान कितना है, माइनस तीन है, तो यहाँ पे हम लोग माइनस तीन को ऐसे छोड़ देते हैं बराबर शून्य। एक काम करते हैं, ये प्लस इक्कीस जब जीरो की तरफ जाएगा तो माइनस इक्कीस हो जाएगा, तो यहाँ पे एन माइनस वन एन माइनस वन इंटू तीन बराबर आपका कितना हो जाएगा दोस्तों, माइनस इक्कीस हो जाएगा। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, फिर यहाँ पे तीन सात इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे n minus n n minus one को ऐसे रहने दीजिए बराबर सात। तो यहाँ पे एन का वैल्यू कितना हो जाएगा दोस्तों, देखिएगा ये माइनस एक उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस एक, यानी कि जुड़ करके आठ हो जाएगा। तो एन का वैल्यू कितना आ गया, आठ, जो कि यानी कि आठवां पद क्या होगा दोस्तों, शून्य होगा। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि समांतर श्रेणी, समांतर श्रेणी इतना इतना का कौन सा पद, चौथा पद क्या होगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों चौथा पद ज्ञात कर लेते हैं। ये आपका प्रथम पद होता है ए वन, ये आपका दूसरा पद, फिर ये आपका तीसरा पद होता है, ठीक है। तो चौथा पद अर्थात यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि ए फोर का मान क्या होगा, तो इसके लिए आप लोग क्या कीजिएगा, ए प्लस थ्री डी ज्ञात करना होगा, ठीक है, ए प्लस थ्री डी। तो फ्रेंड यहाँ पे एक काम करते हैं, सबसे पहले यहाँ पे सार्वंतर को ज्ञात कर लेते हैं। तो सार्वंतर कैसे ज्ञात करेंगे, दूसरा पद में पहला पद को घटा देते हैं। तो यहाँ पे रूट अट्ठाईस में हम लोग घटाएंगे रूट सेवन, तो ऐसे में तो रूट अट्ठाईस में कभी भी रूट सेवन घटेगा नहीं। इसके लिए आप लोग क्या कीजिएगा, अट्ठाईस का इस मतलब अट्ठाईस को बाहर निकालने का कोशिश कीजिए। तो ये निकल करके क्या आएगा दोस्तों, टू रूट सेवन आएगा। क्या आएगा, two root seven minus root seven. तो यहाँ पे रूट टू रूट सेवन में जब रूट सेवन घटेगा तो कितना हो जाएगा, रूट सेवन हो जाएगा। तो यहाँ पे डी का मान पता चल गया है रूट सेवन, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देखिएगा ध्यानपूर्वक कि ए प्लस थ्री डी होता है ए ए फोर, तो यहाँ पे ए का मान जो कि रूट सेवन दिया गया है। फिर यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, तीन गुना डी कर देंगे, यानी कि रूट सेवन कर देंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिएगा थ्री रूट सेवन और यहाँ पे रूट सेवन, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा फोर रूट सेवन। एक काम करते हैं, चार को अंदर में भेज देंगे तो चार चौको सोलह। यहाँ पे देखिएगा दोस्तों, इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, चार बाहर कैसे है, चार का स्क्वायर किए तभी तो चार गुना चार गुना सात, तो चार चौको सोलह गुना सात कर देंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ बारह हो जाएगा। कितना हो जाएगा दोस्तों, एक सौ बारह, जो कि यहाँ पे देखिएगा कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन डी में आपका दिया गया है, इसलिए यहाँ पे डी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, मोस्ट इंपोर्टेंट, आपके एग्जाम में सौ परसेंट पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे द्विघात समीकरण दिया गया, इनके मूल होंगे। तो इसके लिए आप लोग क्या कीजिएगा, डी अर्थात विविक्तर यहाँ पे ज्ञात करना होगा। डी बराबर क्या होता है दोस्तों, कैपिटल डी बराबर B square minus four A C होता है, ये फॉर्मूला होता है, आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे बी जो होते हैं एक्स का मतलब वाई का गुणांक होते हैं, जो कि यहाँ पे तीन, सॉरी एक काम करते हैं, बी की जगह यहाँ पे तीन है तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा माइनस चार गुना एक गुना और यहाँ पे आप देखिएगा दोस्तों माइनस अठारह ए सी, ठीक है। तो यहाँ पे तीन तीन नाइन हो जाएगा, फिर यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। फिर यहाँ पे ध्यानपूर्वक देखिएगा, यहाँ पे क्या बोल रहा है कि इसके मूल होंगे, सॉरी मूल होंगे, यहाँ पे मूल होंगे, यानी कि आपसे पूछ रहा है कि x का वैल्यू यानी कि y पूछ रहा है, ठीक है, गुणनखंड पूछ रहा है। तो चलिए इसको फटाफट से हल करते हैं। तो इसके लिए आपको क्या क्या करना होगा दोस्तों, आ, इसको एक बार उतार लेते हैं, वाई स्क्वायर है, फिर प्लस थ्री वाई माइनस अठारह, ये किसके बराबर हो जाएगा, शून्य के बराबर हो जाएगा ना।
उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना होगा दोस्तों, एसी को ज्ञात करना होगा। फिर यहाँ पे अठारह एसी आएगा तो यहाँ पे दोनों अठारह हो जाएगा, तीन तिया नाइन हो जाएगा ना, तीन तिया नाइन। तो इसको जोड़ने या घटाने से कितना होना चाहिए, ती, तीन आना चाहिए ना, कितना आना चाहिए, तीन। तो यहाँ पे तीन ना छः में तीन गया तीन, ठीक है, आएगा तीन। यहाँ पे वाई स्क्वायर हो गया, फिर यहाँ पे छः वाई हो जाएगा, फिर यहाँ पे माइनस थ्री वाई कर देंगे, फिर यहाँ पे माइनस अठारह, ये किसके बराबर हो जाएगा, शून्य के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे वाई स्क्वायर और सिक्स वाई में कॉमन क्या आएगा, वाई कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ पे वाई प्लस सिक्स हो जाएगा और यहाँ पे अंदर में आपका बच गया थ्री, बाहर कॉमन थ्री कॉमन आ जाएगा, तो यहाँ पे वाई प्लस सिक्स हो जाएगा, ठीक है, बराबर शून्य। तो ये काम करते हैं कि वाई प्लस सिक्स को पहले उतार लेते हैं, फिर यहाँ पे वाई माइनस तीन को उतार लेते हैं। इसको हम लोग क्या करेंगे, दोनों को बारी बारी से शून्य के बराबर कर देंगे, तो वाई बराबर वाई प्लस सिक्स बराबर शून्य और यहाँ पे वाई माइनस थ्री बराबर शून्य। तो यहाँ पे वाई बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, माइनस सिक्स, और यहाँ पे वाई बराबर कितना हो जाएगा, तीन। तो यहाँ पे तीन और यहाँ पे माइनस छः, तीन और माइनस छः, देखिएगा तीन और माइनस छः जो कि ऑप्शन ए में आपका दिया गया है, इसलिए यहाँ पे ए वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही सही उत्तर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे द्विघात समीकरण इतना कि मूलों की प्रकृति होगी, तो प्रकृति जब भी पूछे तो आपको समझ जाना पड़ेगा, यहाँ पे आपसे पूछ रहा है डी, तो डी को पहले ज्ञात कर लेते हैं। डी बराबर क्या होता है दोस्तों, B square minus four A C होते हैं। तो यहाँ पे बी जो होते हैं आपका एक्स का गुणांक जो कि यहाँ पे एक है, एक का स्क्वायर माइनस फोर गुना एक की जगह यहाँ पे एक लिखेंगे, फिर यहाँ पे सी की जगह पाँच लिखेंगे। एक का स्क्वायर कितना होता है, एक होता है, फिर यहाँ पे पाँचों को बीस हो जाएगा, तो यहाँ पे माइनस उन्नीस उन्नीस प्राप्त हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों डी जो है ना, डी अर्थात यहाँ पे शून्य से क्या है, बड़ा है, यानी कि शून्य से बड़ा माइनस उन्नीस है ना दोस्तों, शून्य से बड़ा क्या माइनस उन्नीस है। जब भी इस तरह का कंडीशन अप्लाई होता है तो इस कंडीशन में क्या होता है, इसका मूल अवास्तविक होता है, ठीक है। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है, बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि यदि एपी का प्रथम पद और यहाँ पे पदांतर हो तो इसके प्रथम पद का योगफल निम्नांकित में से कौन होगा। तो प्रथम पदों का देखिए यार, देखो यार यहाँ पे एस एन, एस एन के लिए एक फॉर्मूला क्या होता है, N by two into two A plus N minus one into D होता है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए, ठीक है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी द्विघात समीकरण के विवेचक का मान शून्य से बड़ा हो तो दोनों मूल क्या होंगे। देखिएगा यहाँ पे मतलब क्या करा है कि शून्य से बड़ा डी होगा, ठीक है, विवेचक। जब भी इस तरह का आ, मतलब कंडीशन अप्लाई होता है तो इस कंडीशन में क्या होता है दोस्तों, वास्तविक और भिन्न मूल होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, वास्तविक और भिन्न मूल, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि रैखिक समीकरण युग इतना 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 के कितने हल होंगे, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, A one by A two को चेक करना होगा। ए वन कौन है दोस्तों, एक्स पहला समीकरण का एक्स का गुणांक जो कि यहाँ पे दो है, फिर यहाँ पे ए टू जो है दूसरा समीकरण का एक्स का गुणांक जो कि यहाँ पे छह दिया गया है।
इसको काटते हैं, दो एक का दो, द्वितीय छः हो जाएगा, यानी कि एक बटा तीन ए वन बटा ए टू। फिर हम लोग यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, बी वन बटा बी टू को भी ज्ञात कर लेते हैं। तो बी वन का मान देखिएगा जो वाई का गुणांक होते हैं पहला समीकरण का, जो कि यहाँ पे माइनस तीन है, बटा कर देंगे। बी टू जो होंगे यहाँ पे माइनस तीन हो जाएंगे, फिर यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तीन का तीन, तीन तीन हो जाएगा, यानी कि बी वन बटा बी टू भी एक बटे तीन प्राप्त हो गया। फिर यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सी वन बटा सी टू भी चेक कर लेते हैं, जो कि यहाँ पे दो बटा पाँच हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या एक बटा तीन, यहाँ पे भी एक बटा तीन। इस कंडीशन में क्या होगा दोस्तों, ये जो है ना ए वन बटा ए टू ये बराबर तो है बी वन बटा बी टू के, लेकिन बट ये आपका सी वन बटा सी टू के बराबर नहीं होगा। इस कंडीशन में इसका कोई भी हल नहीं होगा, ठीक है। इसका बी वाला ऑप्शन इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ चलते हैं। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि के, के किस मान के लिए इतना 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 एक अद्वितीय हल होगा। तो जब भी अद्वितीय हल पूछे तो इस कंडीशन में आपको समझ जाना पड़ेगा कि इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही हल है। तो जब भी एक ही हल होगा तो आपको यह भी समझना पड़ेगा कि इसका कंडीशन क्या होना चाहिए, ए वन बटा ए टू ये बराबर नहीं होगा बी वन बटा बी टू के, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से याद कर लीजिए, ये ए वन बटा A two not equal B one बटा बी टू। तो ए वन की जगह हम लोग क्या लिखेंगे, एक्स का गुना लिखेंगे पहला समीकरण का, जो कि यहाँ पे के दिया गया है। के बटा ए टू जो होंगे यहाँ पे दूसरा समीकरण जो एक्स का गुणांक यानी कि तीन है, ये इक्वल नहीं होंगे बी वन बटा बी टू के, जो कि यहाँ पे बी वन जो होते हैं पहला समीकरण वाई का गुणांक जो कि दो है, फिर बटा करेंगे दूसरा समीकरण बी यानी कि वाई का गुणांक जो कि एक दिया गया है। इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं तो यहाँ पे के नोट इक्वल हो जाएगा तीन गुना छः है। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट नंबर प्रश्न को देख लेते हैं, जो कि आपके एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि y minus चार बराबर शून्य का आलेख कैसी सरल रेखा होगा। तो इसके लिए आपको पता होना चाहिए y minus चार ये किसके इक्वल है, शून्य के इक्वल है। तो आपको समझना पड़ेगा कि y को ऐसे चलाने दीजिए तो ये माइनस चार जब शून्य की तरफ जाएगा तो प्लस चार हो जाएगा। तो जब भी y बराबर चार होगा तो ये किसके समांतर हो जाएगा दोस्तों, x अक्ष के समांतर हो जाएगा, जो कि यहाँ पे ए ऑप्शन में दिया गया। तो फ्रेंड यहाँ पे हम लोग जो है फाइनली क्लास टेन के मैथ्स के काफी महत्वपूर्ण है तेईस मोस्ट इंपोर्टेंट वस्तुनिष्ठ प्रश्न को पढ़ चुके, जो कि जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड टेन परसेंट इनमें से काफी सारे प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में हूबहू देखने को मिलेगा। इसलिए आप ज्यादा से ज्यादा कोशिश कीजिएगा एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरीके से पढ़ने का, याद करने का। और दोस्तों यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा ये भी कोशिश कीजिए कि जो भी विद्यार्थी अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए तो फटाफट से क्लास को लाइक कर दीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से आप फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बगल में नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में जरूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी बोर्ड एग्जाम की तैयारी काफी मस्त और धमाकेदार तरीके से कर सके। तो फिर मिलती है यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए इतना ही दोस्तों, thank you, Vande Mataram.